टेंस सीरीज के छठवें वीडियो में आप सबका स्वागत है। इसमें हम लोग देखेंगे सिंपल प्रेजेंट टेंस, सामान्य वर्तमान काल का सकारात्मक। तो इसमें पहचान देखेंगे, संरचना, नियम, उदाहरण, दस उदाहरण देखेंगे डिटेल में। तो वीडियो को लास्ट तक देखें। तो सबसे पहले देखते हैं पहचान। तो पहचान हम लोग पढ़ लिए हैं। तो इसमें क्या रहता है हमारा, वाक्य के अंत में ता है, ते है, ती है, ता हूँ, ती हूँ, ते हो आदि। तो ये सब अगर वाक्य के अंत में रहता है तो वो क्या होता है हमारा सिंपल प्रेजेंट टेंस रहता है। या सामान्य वाक्य जैसे मेरे पास एक कार है, वह एक डॉक्टर है आदि। तो ये क्या है, पहचान। पहचान के बाद देखते हैं स्ट्रक्चर, संरचना। मैथ्स में जो फार्मूला रहता है तो वैसे ही यहाँ पे क्या रहता है हमारा स्ट्रक्चर रहता है। तो इसी के अनुसार हमको क्या करना रहता है, बनाना रहता है। तो स्ट्रक्चर में क्या है, सबसे पहले सब्जेक्ट, कर्ता, कर्ता के बाद क्रिया का पहला रूप या क्रिया का एस या ई एस वाला रूप, इसके बाद ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे ये जो है क्रिया का या तो पहला रूप लगेगा कोई भी एक सेंटेंस में, या क्रिया का एस या ई एस वाला रूप। सब्जेक्ट के अनुसार ये क्रिया का रूप लगता है। तो इसके लिए हमको नियम जानना पड़ेगा कि किस कर्ता के साथ में क्रिया का पहला रूप लगेगा और किस कर्ता के साथ में क्रिया का एस या ई एस वाला रूप लगेगा। तो यहाँ पे नियम में देखते हैं। तो प्रथम पुरुष कर्ता आई वी, द्वितीय पुरुष कर्ता यू व अन्य पुरुष बहुवचन कर्ता के साथ क्रिया का पहला रूप प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे प्रथम पुरुष कर्ता, द्वितीय पुरुष कर्ता और अन्य पुरुष के बहुवचन कर्ता के साथ क्रिया का पहला रूप प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे देखते हैं, जैसे यहाँ पे दिया गया है, ये क्या है, आई और वी, ये हो गया हमारा प्रथम पुरुष कर्ता, यू ये द्वितीय पुरुष कर्ता और ये दे क्या हमारा अन्य पुरुष का बहुवचन। उदाहरण जैसे आई गो, मैं जाता हूँ, वी गो, हम जाते हैं, यू गो, तुम जाते हो, दे गो, वे जाते हैं। अब दूसरा नियम देखते हैं जिसमें क्रिया का एस या ई एस वाला रूप लगता है। तो यहाँ पे अन्य पुरुष एक वचन करता है, मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर के साथ हमको क्रिया का एस या ई एस वाला रूप प्रयोग करना है। जैसे ही, सी, अ कैट, ये सब जो करता है किसके उदाहरण है हमारे, अन्य पुरुष के एक वचन कर्ता के उदाहरण है। कोई भी क्रिया में उसका एस या ई एस जो रूप रहता है तो उसका हमको प्रयोग करना है। जैसे ही गोज, वह जाता है, सी गोज, वह जाती है, अ कैट गोज, एक बिल्ली जाती है। तो ये हो गया नियम। अब जैसे यहाँ पे हम चाय पीते हैं, यहाँ पे कर्ता क्या है हमारा, ये सब्जेक्ट है, पीते हैं ये वर्ब है और चाय क्या है हमारा ऑब्जेक्ट है। तो पहले हमको क्या करना है, सब्जेक्ट हम, तो वी। अब यहाँ पे कर्ता क्या है हमारा, प्रथम पुरुष कर्ता, तो प्रथम पुरुष कर्ता है तो क्रिया का पहला रूप पीते हैं, पीते हैं मतलब पीना क्रिया है, तो यहाँ पे ड्रिंक माने पीना, तो इसका फर्स्ट फॉर्म we drink, हम पीते हैं। इसके बाद ऑब्जेक्ट चाय, तो टी।
हम चाय पीते हैं। दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं, बच्चे क्रिकेट खेलते हैं। अब यहाँ पे ये सब्जेक्ट क्रिकेट हमारा ऑब्जेक्ट, खेलते हैं वर्ब, तो बच्चे चिल्ड्रन, चिल्ड्रन। अब यहाँ पे ये क्या हमारा अन्य पुरुष का बहुवचन करता, तो इसके साथ हम हमको भी इसके साथ भी क्रिया का पहला रूप लगेगा। तो खेलते हैं माने खेलना क्रिया है, तो प्ले, चिल्ड्रन प्ले, क्या खेलते हैं, object cricket, children play cricket. आगे देखते हैं, वह इस मकान में रहता है, तो रहने वाला कौन है, वह सब्जेक्ट, और रहता है क्रिया हो गया, इस मकान में कहाँ रहता है, इस मकान में, तो ये ऑब्जेक्ट, तो ही। अब यहाँ पे ये जो करता है हमारा अन्य पुरुष का एक वचन करता, अब एक वचन करता है तो हमको क्या करना पड़ेगा, क्रिया में एस या ई एस लगाना पड़ेगा जो लगता है। तो यहाँ पे रहना लिव, तो यहाँ पे एस हम लोग लगा देंगे। ही लिव्स, वह रहता है, कहाँ रहता है, में के लिए इन, दिस इस मकान के लिए हाउस, ये हो गया। He lives in this house, वह इस मकान में रहता है। इसके बाद पंछी आसमान में उड़ते हैं, सब्जेक्ट उड़ते हैं वर्ब, आसमान ऑब्जेक्ट, तो यहाँ पे बर्ड्स। अब यहाँ पे ये बर्ड्स क्या हमारा अन्य पुरुष का बहुवचन, थर्ड पर्सन प्लूरल नंबर, तो यहाँ पे बर्ड्स, तो इसके साथ क्रिया का फर्स्ट फॉर्म, तो फ्लाई, बर्ड्स फ्लाई, इस इतने का क्या अर्थ हो जाएगा, पक्षी या पंछी उड़ते हैं, कहाँ उड़ते हैं, आसमान में, तो इन द स्काई. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे सिंपल पास्ट टेंस, सामान्य भूतकाल का अफर्मेटिव। तो पहचान में वाक्य के अंत में ता था, ते थे, ती थी, या क्रिया का रूप जो आया, गया, पढ़ा, लिखा, बेचा, खरीदा आदि, ये कहाँ पे आना चाहिए, मतलब वाक्य यहाँ पे ख़त्म हो जाना चाहिए। या सामान्य वाक्य जैसे मेरे पास एक कार था, वह एक डॉक्टर था, इस तरह का वाक्य यदि हिंदी में है, हिंदी वाक्य में है, तो वह सिंपल पास्ट टेंस सामान्य भूतकाल होता है। तो यदि इस तरह का वाक्य होगा तो उसको कैसे बनाएंगे हम लोग, तो इसके लिए स्ट्रक्चर संरचना देखते हैं। तो पहले सब्जेक्ट कर्ता, कर्ता के बाद क्रिया का दूसरा रूप, इसके बाद ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे कर्ता कोई भी हो, सब में क्या रहेगा, क्रिया का दूसरा रूप। तो ये जो है सिंपल प्रेजेंट से सिंपल पास्ट थोड़ा आसान होता है। अब यहाँ पे देखते हैं, जैसे यहाँ पे ये क्या हमारा कर्ता, आई, वी, यू, ही, कर्ता कोई भी हो, तो यहाँ पे हमको क्या करना पड़ेगा, क्रिया का दूसरा रूप, जैसे रोट, ये क्या है राइट का, ये सेकंड फॉर्म होता है राइट, रोट, रिटर्न, तो राइट क्या है? First form, wrote second form और रिटर्न थर्ड फॉर्म। तो क्रिया का जो दूसरा रूप रहता है वही इस टेंस में सिंपल पास्ट टेंस में यूज होता है। जैसे यहाँ पे क्या है, राइट का ये सेकंड फॉर्म है, राइट में लिखना, रोट लिखा, रिटर्न लिख चुका। तो यहाँ पे आई रोट मैंने लिखा, वी रोट हमने लिखा, यू रोट तुमने लिखा, ही रोट उसने लिखा। तो यहाँ पे इस तरह से क्रिया का दूसरा रूप लगता है। अब यहाँ पे हम लोग उदाहरण बना करके देखेंगे। जैसे यहाँ पे हमने कल फुटबॉल खेला, तो यहाँ पे कर्ता कौन है? हमने, हम, तो वी। अब यहाँ पे खेला, लास्ट कहाँ पे हो रहा है हिंदी वाक्य खेला, माने क्रिया का रूप खेला। तो यहाँ पे ये क्या है हमारा सिंपल पास्ट टेंस है। तो खेलना क्रिया का सेकंड फॉर्म क्या होता है? प्ले का प्लेड, we played, हमने खेला। ये ये हो गया सब्जेक्ट, ये हो गया वर्ब। क्या खेला? फुटबॉल, तो we played football, ये हो गया हमारा ऑब्जेक्ट। इसके बाद कल के लिए yesterday, Y E S T E R D A Y, we played football yesterday, हमने कल फुटबॉल खेला। राजू रोज स्कूल जाता था। अब यहाँ पे करता हमारा राजू, तो राजू अब जाता था माने जाना क्रिया है, तो गो माने जाना, तो उसका सेकंड फॉर्म क्या होता है? वेंट। राजू वेंट, कहाँ जाता था? टू स्कूल। रोज, रोज के लिए daily, Raju went to school daily. मैंने पत्र लिखा, यहाँ पे कर्ता कौन है? मैं, तो आई। यहाँ पे लिखा माने लिखना, लिखना का सेकंड फॉर्म क्या होता है? रोट, आई रोट लेटर, मैंने पत्र लिखा। उसने मेरी मदद की, उसने ही। अब यहाँ पे मदद करना, यहाँ पे मदद करना क्रिया है, मदद की सेकंड फॉर्म, तो हेल्प का सेकंड फॉर्म क्या होता है? हेल्प्ड, ही हेल्प्ड मेरी, मी। टेंस सीरीज के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखते हैं सिंपल फ्यूचर टेंस, सामान्य भविष्य काल पहचान। तो किस तरह का हिंदी वाक्य इस टेंस के अंतर्गत आता है देखते हैं। वाक्य के अंत में क्रिया का रूप किस तरह से रह, रहता है? आएगा, जाएगा, रहेगा, लिखेगा, गाएगा आदि। मतलब जो क्रिया में ये गा, गे, गी जुड़ करके आएगा, जैसे जाना, जाना में ये गा जुड़ के आएगा तो ये क्या हो जाएगा? जाएगा। तो इस तरह से क्रिया का रूप आता है तो वो क्या होता है हमारा सिंपल फ्यूचर टेंस। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर देखते हैं, पहले सब्जेक्ट कर्ता, उसके बाद सेल will, shall will, फिर वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। सेल विल ये क्या है? पहचान है फ्यूचर टेंस का। अब यहाँ पे देखते हैं कि सेल और विल, तो कोई भी एक सेंटेंस में या तो सेल लगेगा या विल लगेगा। तो इसके लिए नियम देखते हैं कि किस तरह के कर्ता के साथ में किसका प्रयोग होगा। तो यहाँ पे नियम, नियम देखते हैं। प्रथम पुरुष कर्ता, तो जो प्रथम पुरुष कर्ता है हमारा आई वी, तो उसके साथ हम लोग सेल का प्रयोग करते हैं। जैसे आई सेल गो, मैं जाऊंगा, we shall go, हम जाएंगे।
ये है सेल का नियम, प्रथम पुरुष कर्ता के साथ ही लगता है। इसके बाद देखते हैं द्वितीय पुरुष कर्ता व अन्य पुरुष कर्ता के साथ विल का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे विल के लिए नियम क्या है कि जो द्वितीय पुरुष कर्ता है यू और जो अन्य पुरुष कर्ता है तो उनके साथ विल का प्रयोग किया जाता है। जैसे you will go, तुम जाओगे, he will go, वह जाएगा, they will go, वे जाएंगे। लेकिन एक बात ध्यान देना है कि वर्तमान समय में हम सभी कर्ता के साथ विल का प्रयोग कर सकते हैं। जब हम लोग एग्जाम्पल बनाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, सभी के साथ विल का ही प्रयोग करेंगे। तो आगे देखते हैं उदाहरण। जैसे सीता गाना गाएगी, सीता क्या है, सब्जेक्ट है, गाएगी ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है। तो सीता सभी के साथ विल लगा सकते हैं। तो यहाँ पे विल, फिर यहाँ पे क्रिया क्या है, गाएगी माने गाना, तो यहाँ पे sing, Sita will sing a song, Sita गाना गाएगी। मैं कार चलाऊंगा, तो आई, तो आई के साथ भी हम लोग विल लगा के बनाते हैं, I will. अब यहाँ पे कार चलाना को क्या बोलते हैं, drive, I will drive a car, ये हो गया। हम कल दिल्ली जाएंगे, कर्ता हमारा we will, अब यहाँ पे क्रिया क्या है, जाना, गो, तो we will go, इतने का क्या अर्थ हो जाएगा, हम जाएंगे, कहाँ जाएंगे, we will go to Delhi. अब यहाँ पे फ्यूचर टेंस है, तो फ्यूचर टेंस के कल के लिए tomorrow, T O M O double R O W, tomorrow. वह मेरी मदद करेगा, कर्ता हमारा ही, फिर विल, मदद करना हेल्प, मेरी के लिए me, he will help me, वह मेरी मदद करेगा। वह कल पत्र लिखेगा, सब्जेक्ट हमारा he will, लिखना तो राइट, he will write, वह लिखेगा, क्या लिखेगा, पत्र लिखेगा, he will write a letter. कल तो टुमारो। टेंस सीरीज के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे Present Continuous Tense, अपूर्ण वर्तमान काल। तो ये है टेंस सीरीज का नौवां वीडियो। तो अपूर्ण वर्तमान काल मतलब वर्तमान काल में जो काम हमारा पूरा नहीं हुआ है, मतलब जो काम अभी हमारा चल रहा है, तो उसके लिए इस टेंस का प्रयोग करते हैं। तो हिंदी में पहचान क्या है इसका, हिंदी वाक्य के अंत में क्या आता है हमारा, रहा है, रहे हैं, रही है आदि। अब यहाँ पे है क्या बताता है हमारा, ये प्रेजेंट टेंस है, और रहा क्या बताता है कि काम हमारा चल रहा है। तो इस तरह से हिंदी वाक्य में पहचान ये रहा है, रहे हैं, रही है आदि, इस तरह से होना चाहिए। अब आगे देखते हैं संरचना, स्ट्रक्चर। तो पहले सब्जेक्ट, कर्ता, कर्ता के बाद helping verb is, am, are, इसके बाद क्रिया का आईएनजी फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। अब यहाँ पे हमको ये देखना है कि किस कर्ता के साथ में इज का प्रयोग करेंगे, किसके साथ में एम का और किसके साथ में आर का। तो इसके लिए हम लोग नियम देखेंगे। तो पहले हम लोग देखते हैं एम का। तो प्रथम पुरुष एक वचन कर्ता मतलब आई, अगर कर्ता मैं होगा तो उसके साथ हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, सहायक क्रिया एम का प्रयोग करेंगे। तो क्या हो जाएगा, I am, मतलब ये एम सिर्फ एक ही कर्ता आई के साथ प्रयोग होता है। तो ये हो गया हमारा एम का आई के साथ ये लगता है। इसके बाद देखते हैं दूसरा आर का प्रथम पुरुष बहुवचन कर्ता वी, द्वितीय पुरुष कर्ता यू और अन्य पुरुष बहुवचन कर्ता के साथ सहायक क्रिया आर का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे प्रथम पुरुष का बहुवचन कर्ता, द्वितीय पुरुष कर्ता और अन्य पुरुष के बहुवचन कर्ता के साथ आर का प्रयोग किया जाता है। अब इसके बाद देखते हैं कि इज का प्रयोग कहाँ पे होता है। जब कर्ता हमारा अन्य पुरुष एक वचन कर्ता हो तब हम लोग सहायक क्रिया इज का प्रयोग करते हैं। जैसे अन्य पुरुष एक वचन कर्ता ही, सी, किसी एक व्यक्ति का नाम, कोई एक वस्तु या जानवर, तो वहां पे हम लोग इज का प्रयोग करते हैं। तो यह नियम इज एम आर का। तो अब देखते हैं उदाहरण, मैं सेब खा रहा हूँ। अब यहाँ पे कर्ता क्या है, आई, तो आई के साथ हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, एम का, तो I am. अब यहाँ पे खा रहा हूँ, यहाँ पे क्रिया क्या है, खाना, तो खा रहा, खा रहा मतलब जिस भी क्रिया में रहा लग रहा था तो उसके साथ हम लोग क्या करते हैं, I N G लगाते हैं, खा रहा तो ईट, तो यहाँ पे कंटिन्यूअस में क्रिया का I N G form, तो I am eating an apple, मैं सेब खा रहा हूँ। कुत्ते भौंक रहे हैं तो यहाँ पे डॉग्स। अब यहाँ पे ये क्या है, हमारा अन्य पुरुष का बहुवचन करता है, तो यहाँ पे आर, डॉग्स आर, क्रिया क्या है यहाँ पे भौंक, भौंकना, तो क्रिया का आईएनजी फॉर्म बार्किंग, कुत्ते भौंक रहे हैं। राधा गाना गा रही है, तो यहाँ पे राधा। अब राधा क्या है, हमारा अन्य पुरुष का एक वचन है, तो यहाँ पे इज. अब यहाँ पे क्रिया क्या है, यहाँ पे गा रही है, तो सिंगिंग, क्रिया का आईएनजी फॉर्म अ सॉन्ग, राधा गाना गा रही है। हम अंग्रेजी सीख रहे हैं, तो यहाँ पे वी, वी क्या है, प्रथम पुरुष का बहुवचन कर, तो यहाँ, तो यहाँ पे आर, सीखना के लिए learn, L E A R N I N G, learning, we are learning, हम सीख रहे हैं, क्या सीख रहे हैं, अंग्रेजी, तो इंग्लिश। टेन सीरीज के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे Past Continuous Tense, अपूर्ण भूतकाल। तो Past Continuous Tense अपूर्ण भूतकाल मतलब जो काम हमारा अतीत में हो रहा था, उस टाइम पे जारी था, तो वो क्या होता है हमारा Past Continuous Tense। हिंदी वाक्य के पहचान में क्या रहता है हमारा, रहा था, रहे थे, रही थी, इस तरह से था क्या बताता है हमारा पास्ट टेंस को, और रहा ये कंटिन्यूअस को कि पास्ट में उस टाइम वो काम चल रहा था। इस तरह से ये हो गया पहचान। पहचान के बाद देखते हैं स्ट्रक्चर, संरचना। तो पहले सब्जेक्ट, कर्ता, कर्ता के बाद सहायक क्रिया वास और वर, इसके बाद क्रिया का आईएनजी फॉर्म, उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो अब यहाँ पे हमको ये देखना है कि किस कर्ता के साथ वास का प्रयोग होगा सहायक क्रिया, और किस कर्ता के साथ में सहायक क्रिया वर का प्रयोग होगा। तो उसके लिए हम लोग नियम देखते हैं। तो पहले वास का नियम देखते हैं। तो प्रथम पुरुष एक वचन कर्ता मतलब आई, आई के साथ व अन्य पुरुष एक वचन कर्ता के साथ सहायक क्रिया वास का प्रयोग किया जाता है। तो मतलब अन्य पुरुष एक वचन कर्ता होगा तो वास का प्रयोग करेंगे, या प्रथम पुरुष एक वचन कर्ता आई होगा तो हम लोग वास का प्रयोग करेंगे। जैसे आई, आई होगा तो वाज, ही, सी, किसी एक व्यक्ति का नाम, इस तरह से अन्य पुरुष का एक वचन होगा तब हम लोग क्या करेंगे, वास का प्रयोग करेंगे। तो ये है वास का नियम। अब वर का नियम देखते हैं। प्रथम पुरुष बहुवचन कर्ता मतलब वी, द्वितीय पुरुष कर्ता यू व अन्य पुरुष बहुवचन कर्ता के साथ सहायक क्रिया वर का प्रयोग किया जाता है। प्रथम पुरुष बहुवचन कर्ता वी, द्वितीय पुरुष कर्ता अन्य पुरुष का बहुवचन कर्ता जैसे दे, सीता एंड गीता, तो इस तरह का जो करता रहेगा तो हम लोग सहायक क्रिया वर का प्रयोग करेंगे। उदाहरण देखते हैं। मैं पतंग उड़ा रहा था, कर्ता क्या है यहाँ पे आई, आई के साथ वास, उड़ाना flying, I was flying a kite, मैं पतंग उड़ा रहा था। हम टीवी देख रहे थे, कर्ता क्या है हमारा वी, वी के साथ वर, वी वर। अब यहाँ पे देखना तो वॉच, तो देख रहे तो watching, we were watching TV. वह एक स्वेटर बुन रही थी, तो यहाँ पे कर्ता हमारा वह लड़की है तो सी, सी के साथ अन्य पुरुष एक वचन कर्ता वास। अब यहाँ पे बुनना क्रिया है तो knit, I N G form K N I double T I N G knitting a sweater, she was knitting a sweater. Tense series के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Future Continuous Tense, अपूर्ण भविष्य काल का सकारात्मक। तो पहचान में क्या है कि वाक्य के अंत में रहा होगा, रहे होंगे, रही होगी, मतलब ये हिंदी वाक्य की पहचान है। तो होगा क्या बताता है हमारा फ्यूचर बताता है, रहा, रहे, रही क्या बताता है कंटिन्यूअस। तो भविष्य में जो काम चल रहा होगा तो उसको दर्शाने के लिए, उसको दिखाने के लिए इस टेंस का प्रयोग होता है। और हिंदी में इस तरह से रहा होगा, रहे होंगे, रही होगी पहचान होता है। आगे देखते हैं संरचना। संरचना में पहले सब्जेक्ट, कर्ता, कर्ता के बाद सेल या विल, इसके बाद सहायक क्रिया जो बी, इसके बाद क्रिया का आईएनजी फॉर्म और फिर ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे सभी कर्ता के साथ यहाँ पे बी रहेगा और क्रिया का आईएनजी फॉर्म, और यहाँ पे कर्ता के अनुसार सेल या विल। तो प्रथम पुरुष कर्ता आई वी के साथ सेल, द्वितीय पुरुष और अन्य पुरुष कर्ता के साथ विल। तो वर्तमान में सभी कर्ता के साथ हम विल का प्रयोग कर सकते हैं। तो उदाहरण में भी हम लोग सभी कर्ता के साथ विल का प्रयोग करेंगे। तो उदाहरण देखते हैं। वे रविवार को मूवी देख रहे होंगे। तो यहाँ पे कर्ता हमारा दे, ये हो गया दे विल, फिर बी, क्रिया क्या है यहाँ पे देखना, देख रहे होंगे तो watching, they will be watching movie रविवार को तो ऑन संडे।
वह अंग्रेजी सीख रहा होगा, कर्ता हमारा वह, तो ही, ही विल, फिर बी, सीखना क्या होता है, लर्न, तो ING form learning, he will be learning English, वह अंग्रेजी सीख रहा होगा। आगे देखते हैं, वह नदी में तैर रही होगी, तो यहाँ पे ये लड़की है तो सी, सी विल बी, तैरना तो स्विमिंग, आईएनजी फॉर्म, नदी में तो इन द रिवर, ये हो गया। जानवी अपने मित्र को पत्र लिख रही होगी, कर्ता जानवी, तो यहाँ पे जानवी, फिर विल बी, क्रिया क्या लिखना, तो लिख रही, तो राइटिंग, क्या लिख रही होगी, पत्र, अ लेटर, किसको लिख रही होगी, अपने मित्र को, तो टू हर फ्रेंड। मैं कल एक नया फोन खरीद रहा होऊँगा, तो यहाँ पे कर्ता आई, आई विल बी, खरीदना बाय, तो ING form buying a new phone, कल के लिए टुमारो। टेंस सीरीज के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे प्रेजेंट का परफेक्ट टेंस, पूर्ण वर्तमान काल। तो सबसे पहले पहचान देखते हैं। तो वाक्य के अंत में चुका है, चुके हैं, चुकी है, या आया है, गया है, पढ़ा है, लिखा है आदि, मतलब वर्तमान में जो काम हमारा पूरा हो चुका है तो उस तरह के वाक्य के लिए हम लोग इस टेंस का प्रयोग करते हैं। तो हिंदी में पहचान ये है, चुका है, चुके हैं, चुकी है, या क्रिया का रूप आया है, गया है, पढ़ा है, लिखा है आदि। तो ये हो गया हमारा हिंदी में पहचान। पहचान के बाद देखते हैं संरचना, स्ट्रक्चर। तो इसमें क्या है हमारा, पहले कर्ता सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद इसमें क्या है हमारा सहायक क्रिया हैज या हैव, इसके बाद क्रिया का तीसरा रूप, उसके बाद ऑब्जेक्ट या अदर वर्ड। तो यहाँ पे नियम हमको जानना पड़ेगा कि किस कर्ता के साथ में हमको हैज का प्रयोग करना है और किसके साथ में हैव का प्रयोग करना है। तो यहाँ पे पहले हम लोग हैज का नियम देखते हैं। तो अन्य पुरुष एक वचन कर्ता के साथ सहायक क्रिया हैज का प्रयोग किया जाता है। तो हमारा जो कर्ता रहेगा यहाँ पे सब्जेक्ट, अगर वो अन्य पुरुष का एक वचन कर्ता मतलब थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर होगा, जैसे ही, सी, किसी एक व्यक्ति का नाम, किसी जानवर का नाम या एक वस्तु, तो वहाँ पे हम लोग ये सहायक क्रिया हैज का प्रयोग करेंगे। हैज के बाद हैव का देखते हैं। तो प्रथम पुरुष कर्ता आई वी, द्वितीय पुरुष कर्ता यू व अन्य पुरुष बहुवचन कर्ता के साथ सहायक क्रिया हैव का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे प्रथम पुरुष कर्ता आई वी होगा तो द्वितीय पुरुष कर्ता यू होगा तो, या अन्य पुरुष कर्ता जैसे दे या और दूसरे अन्य पुरुष के बहुवचन कर्ता होंगे, तब हम लोग सहायक क्रिया हैव का प्रयोग करेंगे। तो ये है हमारा नियम। नियम के बाद देखते हैं हमारा उदाहरण। मैं यह मूवी देख चुका हूँ। कर्ता कौन है यहाँ पे? मैं, प्रथम पुरुष कर्ता। तो आई, तो आई के साथ हम लोग किसका प्रयोग करेंगे? Have, I have. अब देख चुका हूँ, क्रिया क्या है यहाँ पे? देखना, तो सीन। अब मैं देख चुका हूँ, क्या देख चुका हूँ? यह मूवी, तो दिस मूवी, मैं यह मूवी देख चुका हूँ। मैं उससे मिल चुका हूँ, फिर से करता आई है, तो आई के साथ हैव, आई हैव. अब यहाँ पे मिलना, तो मीट, मीट का third form meet, met, met, तो आई हैव मेट हिम, मैं उससे मिल चुका हूँ। अतुल आ चुका है, कर्ता यहाँ पे अतुल। अब यहाँ पे ये क्या हमारा अन्य पुरुष का एक वचन कर्ता, तो यहाँ पे सहायक क्रिया हैज का प्रयोग होगा, अतुल हैज। अब यहाँ पे आ चुका है मतलब क्रिया क्या है? आना, तो आना का थर्ड फॉर्म क्या होता है? कम, केम, कम, तो ये है हमारा कम, अतुल हैज कम। आज हम लोग देखेंगे पास्ट का परफेक्ट टेंस, पूर्ण भूतकाल का अफर्मेटिव। ये है वीडियो थर्टीन। तो पास्ट परफेक्ट टेंस, इसको पास्ट का पास्ट भी कहा जाता है, मतलब कोई अतीत की घटना के और पहले की घटना। तो हिंदी वाक्य में देखते हैं पहचान। तो वाक्य के अंत में चुका था, चुके थे, चुकी थी, या आया था, गया था, पढ़ा था, लिखा था आदि, इस तरह से यदि हिंदी वाक्य के अंत में आता है तो वो क्या होता है हमारा पास्ट परफेक्ट टेंस का पहचान हिंदी में। इसके बाद देखते हैं हमारा स्ट्रक्चर, संरचना। तो ये जो है प्रेजेंट टेंस से ये आसान रहता है, क्योंकि यहाँ पे जो हेल्पिंग वर्ब है वो सिर्फ एक ही हेल्पिंग वर्ब है, हेड। मतलब कर्ता कोई भी हो, हमको क्या करना है, सिर्फ सहायक क्रिया हैड का प्रयोग करना है और फिर क्रिया का तीसरा रूप, उसके बाद ऑब्जेक्ट। तो ये है स्ट्रक्चर। तो आगे देखते हैं एग्जाम्पल। तो वीडियो को पूरा देखें, बीच में स्किप ना करें। मैं पर्याप्त धन बचा चुका था, तो आई, फिर सभी के साथ हैड। अब यहाँ पे बचाना, तो सेव, सेव का third form save, saved, saved, I had saved पर्याप्त धन, तो enough, E N O U G H, enough money. I had saved enough money, मैं पर्याप्त धन बचा चुका था। चोर ने मेरी घड़ी चोरी कर ली थी, तो यहाँ पे the thief, T H I E F, thief, had चोरी करना, स्टील माने चोरी करना, तो steal, stole, stolen, S T O L E N, stolen. तो चोर ने क्या चोरी कर ली थी? मेरी घड़ी, तो यहाँ पे माई वॉच।
तुम अपना काम खत्म कर चुके थे, तो यहाँ पे you had खत्म करना, पूरा करना, कंप्लीट, तो complete, completed, completed. You have completed, C O M P L E T D, you had completed अपना काम, तो योर वर्क, ये हो गया। टेंस सीरीज के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखते हैं Future Perfect Tense, पूर्ण भविष्य काल का अफर्मेटिव। तो इसमें पहचान, संरचना, नियम, उदाहरण सब देखेंगे। तो पहचान में तो हिंदी वाक्य के अंत में चुका होगा, चुके होंगे, चुकी होगी या आया होगा, गया होगा, पढ़ा होगा, लिखा होगा आदि। मतलब भविष्य में जो काम हम कर चुके होंगे तो उसके लिए इस टेंस का प्रयोग किया जाता है। तो ये हो गया हमारा पहचान। पहचान के बाद देखते हैं संरचना। तो यहाँ पे पहले सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद शैल will, shall will के बाद हैव, फिर क्रिया का तीसरा रूप और ऑब्जेक्ट। तो यहाँ पे हमको शैल विल का नियम जानना पड़ेगा। शैल विल का नियम हम पहले पढ़ चुके हैं। तो प्रथम पुरुष कर्ता आई वी के साथ शैल का प्रयोग किया जाता है और द्वितीय पुरुष कर्ता व अन्य पुरुष कर्ता के साथ विल का प्रयोग किया जाता है। वर्तमान समय में हम सभी कर्ता के साथ विल का प्रयोग कर सकते हैं। तो उदाहरण में हम लोग सभी कर्ता के साथ विल का प्रयोग करेंगे। अब यहाँ पे देखते हैं उदाहरण। तो उदाहरण ये पहले से मैं बना लिया हूँ ताकि समय कम लगे। अब यहाँ पे देखते हैं उदाहरण, वह सोमवार तक काम पूरा कर चुकी होगी। तो यहाँ पे ये क्या हमारा सब्जेक्ट कर्ता सी, तो she will have completed the work by Monday. तुम कल अपना काम शुरू कर चुके होगे। तो यहाँ पे कर्ता तुम, तो यू विल हैव स्टार्टेड, शुरू करना क्रिया है तो उसका third form started, your work अपना काम, टुमारो कल, तो you will have started your work tomorrow, तुम कल अपना काम शुरू कर चुके होगे। आगे देखते हैं, वह एक नई कुर्सी बना चुका होगा। तो यहाँ पे क्रिया क्या है, यहाँ पे बनाना, तो ही विल हैव, यहाँ पे मेक माने बनाना, तो उसका third form make, made, made. He will have made, वह बना चुका होगा। क्या बना चुका होगा? एक नई कुर्सी, अ न्यू चेयर। वे अपना घर सजा चुके होंगे। तो यहाँ पे कर्ता दे विल हैव, अब यहाँ पे क्रिया क्या है, सजाना, तो उसका थर्ड फॉर्म डेकोरेट का decorated. They will have decorated अपना घर, तो देयर होम, वे अपना घर सजा चुके होंगे। आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे Present Perfect Continuous Tense, पूर्ण अपूर्ण वर्तमान काल का अफर्मेटिव। तो जैसे यहाँ पे नाम से स्पष्ट है कि ये जो टेंस है इसमें दोनों है, परफेक्ट भी है और ये कंटिन्यूअस भी है। मतलब कुछ काम हमारा पूरा हो चुका है और कुछ काम हमारा चल रहा है। तो यहाँ पे देखते हैं, कोई काम जो पहले से होता आ रहा हो और वर्तमान में भी जो काम चल रहा हो तो उसको दर्शाने के लिए इस टेंस का प्रयोग किया जाता है। तो यहाँ पे पहचान में देखते हैं, समय के साथ वाक्य के अंत में रहा है, रहे हैं, रही है, मतलब यहाँ पे समय रहेगा, समय के साथ रहा है, रहे हैं, रही है, या पढ़ता आ रहा है, लिखता आ रहा है आदि। मतलब वाक्य इस तरह से होना चाहिए कि हमको यह पता चले कि जो काम है वाक्य में वो पहले से होता आ रहा हो, तो वो इस टेंस में आता है, चाहे उसमें समय दिया गया हो या ना दिया गया हो। जैसे यहाँ पे पढ़ता आ रहा है, लिखता आ रहा है, काम करता आ रहा है, यहाँ पे समय नहीं है लेकिन वाक्य से हमको यह पता चल रहा है कि काम वो पहले से करता आ रहा है। तो ये तो इस तरह से वाक्य भी क्या होगा हमारा प्रेजेंट के परफेक्ट कंटिन्यूअस में होगा। अब यहाँ पे देखते हैं स्ट्रक्चर। स्ट्रक्चर में पहले सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद सहायक क्रिया हैज़ है, फिर बीन, क्रिया का आईएनजी फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, उसके बाद सिंस फॉर और फिर यहाँ पे टाइम। तो यहाँ पे हैज़ हैव का नियम देखेंगे, उसके बाद सिंस फार का नियम देखेंगे। तो सिंस फार यहाँ पे जो टाइम दिया गया है तो टाइम के अनुसार से सिंस फार लगता है, तो उसको आगे हम लोग देखेंगे। तो हैज़ हैव का नियम जो प्रेजेंट के परफेक्ट में हम लोग पढ़े थे तो वही नियम यहाँ पे भी लागू होगा। तो जैसे हैज़ है तो हमारा अन्य पुरुष के एक वचन कर्ता के साथ सहायक क्रिया हैज़ का प्रयोग किया जाता है। मतलब कर्ता हमारा अन्य पुरुष एक वचन करता है, जैसे ही, सी, इट, किसी एक व्यक्ति का नाम जैसे राम। तो इस तरह से यदि कर्ता होगा तब हम लोग किसका प्रयोग करेंगे, हैज़ का प्रयोग करेंगे। हैज़ के बाद देखते हैं हैव. तो प्रथम पुरुष कर्ता आई वी, द्वितीय पुरुष कर्ता यू और अन्य पुरुष के बहुवचन कर्ता के साथ सहायक क्रिया हैव का प्रयोग किया जाता है। जैसे यहाँ पे आई, वी, यू, दे, ये सब होगा तब हम लोग क्या करेंगे, हैव का प्रयोग करेंगे। इस तरह से होगा तो एटसेट्रा। अब आगे देखते हैं हम लोग सिंस फार का नियम। तो वाक्य में जो समय दिया गया रहता है तो उसके हिसाब से हम लोग सिंस फार का प्रयोग करते हैं। इसका अर्थ क्या निकलता है, से। तो यदि वाक्य में कार्य प्रारंभ करने की समय बिंदु दी गई हो, माने कार्य प्रारंभ करने की समय बिंदु दी गई हो, तब हम लोग किसका प्रयोग करते हैं, सिंस का प्रयोग करते हैं। जैसे सुबह से, दस बजे से, सोमवार से, जनवरी से, 2002 से, यहाँ पे शुरुआत करने का यहाँ पे क्या दिया गया है, एक स्टार्टिंग पॉइंट दिया गया है। तो यदि इस तरह से दिया गया हो तब हम लोग क्या करेंगे, सिंस का प्रयोग करेंगे। जैसे सुबह से सिंस मॉर्निंग, दस बजे से सिंस टेन ओ क्लाक, सोमवार से सिंस मंडे, जनवरी से सिंस जनवरी, 2020 से सिंस 2020, इस तरह से। आगे देखते हैं फार का नियम। तो फार का नियम देखते हैं कि वाक्य में यदि कार्य प्रारंभ करने की समय अवधि दी गई हो, यहाँ पे ध्यान देना है कि समय अवधि ड्यूरेशन दी गई हो, तब फार का प्रयोग किया जाता है। जैसे पाँच मिनट, ये क्या है, पाँच मिनट की एक अवधि है। दो घंटा, तो दो घंटा क्या है, एक अवधि है, ड्यूरेशन है। तीन दिनों से, चार महीनों से, दस वर्षों से, तो ये सब क्या बताता है, अवधि।
ड्यूरेशन यहाँ पे दर्शाता है ये सब। तो इस तरह से यदि समय दिया गया हो तब हम लोग क्या करेंगे, फार का प्रयोग करेंगे। तो पाँच मिनट से फॉर फाइव मिनट, दो घंटे से फॉर टू आवर्स, तीन दिनों से फॉर थ्री डेज, चार महीनों से फॉर फोर मंथ्स, दस वर्षों से फॉर टेन ईयर्स। तो ये है कुछ उदाहरण। तो इस तरह का समय दिया गया हो तब हम लोग फार का प्रयोग करेंगे। तो मेरे ख्याल से सिंस फार का नियम समझ आ गया होगा। अब हम लोग देखते हैं उदाहरण। तो उदाहरण मैं पहले से बना लिया हूँ ताकि समय कम लगे। मैं सुबह से एक कहानी लिखते आ रहा हूँ। यहाँ पे समय दिया गया है सुबह से, तो आई, आई के साथ है, फिर बीन क्रिया का आईएनजी फॉर्म, इसके बाद ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद टाइम के अनुसार से हम लोग सिंस फार का प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे सुबह से स्टार्टिंग पॉइंट दिया गया है, तो यहाँ पे सिंस, तो I have been writing a story since morning, मैं सुबह से एक कहानी लिखते आ रहा हूँ। राधा तीन घंटे से पुस्तकालय में पढ़ रही है। यहाँ पे समय दिया गया है अवधि ड्यूरेशन, तो यहाँ पे क्या लगेगा फॉर। तो राधा ये क्या है, अन्य पुरुष का एक वचन है, तो यहाँ पे सहायक क्रिया हैज, तो Radha has been reading in library for three hours, Radha तीन घंटे से पुस्तकालय में पढ़ रही है। मैं दो घंटे से क्रिकेट देख रहा हूँ। तो यहाँ पे कर्ता कौन है हमारा, प्रथम पुरुष कर्ता, तो आई, आई के साथ हैव, तो I have been watching cricket for two hours. यहाँ पे दो घंटे ये क्या है, अवधि है, ड्यूरेशन है, तो यहाँ पे भी क्या रहेगा फॉर। तो I have been watching cricket for two hours, मैं दो घंटे से क्रिकेट देख रहा हूँ। टेंस सीरीज के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखते हैं पास्ट का परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, पूर्ण अपूर्ण भूतकाल का अफर्मेटिव। तो यहाँ आप देखते हैं इस टेंस का प्रयोग कब होता है। जैसे कोई काम हमारा पास्ट में स्टार्ट हुआ था और पास्ट में वो काम हमारा जारी रहता है, मतलब पास्ट में उस काम को हम लोग करते ही रहते हैं, तो वो क्या होता है हमारा पास्ट का परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस। अब यहाँ आप देखते हैं पहचान। पहचान में क्या है, समय के साथ वाक्य के अंत में रहा था, रहे थे, रही थी, पढ़ता आ रहा था, लिखता आ रहा था आदि, या सिर्फ पढ़ता आ रहा था, लिखता आ रहा था, काम करता आ रहा था आदि। मतलब वाक्य से हमको यह पता चलना चाहिए कि वो काम पास्ट में स्टार्ट होकर के पास्ट में वो जारी था। अब यहाँ पे आगे हम लोग देखते हैं संरचना। तो सब्जेक्ट, उसके बाद हैड, फिर बीन, क्रिया का आईएनजी फॉर्म, ऑब्जेक्ट, उसके बाद सिंस या फॉर, फिर टाइम। तो यहाँ पे जो प्रेजेंट का परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस हम लोग पढ़े हैं तो उसमें क्या था, यहाँ पे हैड के स्थान पे हैज़ या हैव था। तो यहाँ पे बस यही एक वर्ड जो है चेंज है, बाकी क्या हमारा प्रेजेंट की तरह है। अब यहाँ पे देखते हैं तो यहाँ पे पास्ट टेंस का जो स्ट्रक्चर है वो इजी रहता है प्रेजेंट से। अब यहाँ पे देखते हैं सिंस फार का नियम। तो सिंस फार का नियम हम लोग पहले प्रेजेंट के परफेक्ट कंटिन्यूअस में पढ़ लिए हैं, तो आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, तो उसको आप देख लीजिए। तो यहाँ देखते हैं एग्जाम्पल, ये पहले से मैं बना के रखा हूँ। वह दो घंटे से पुस्तक पढ़ते आ रहा था। He had been reading a book for two hours. तो यहाँ पे देखते हैं कि दो घंटा क्या है, ये अवधि है, ड्यूरेशन है, तो इसके लिए ड्यूरेशन में हम लोग क्या करते हैं, फार का प्रयोग करते हैं। तो फॉर टू आवर्स।
हैज़ बीन ये क्या है हमारा सहायक क्रिया है, हेल्पिंग वर्ब है ये। और यहाँ पे रीडिंग ये क्या है हमारा मेन वर्ब है। ये क्या है हमारा सब्जेक्ट, ये ऑब्जेक्ट है, ये क्या है टाइम है ये। दूसरा देखते हैं, they had been playing football for an hour, वे एक घंटे से फुटबॉल खेलते आ रहे थे। तो यहाँ पे दे करता हमारा, फिर हैड बीन, हैड बीन क्या है सभी में रहेगा। उसके बाद क्रिया क्या है खेलना, तो प्लेइंग, खेलते आ रहे थे फुटबॉल फॉर एन आवर, वे एक घंटे से फुटबॉल खेलते आ रहे थे। मैं सुबह से पुस्तकालय में पढ़ते आ रहा था, तो यहाँ पे आई, फिर had been reading in library since morning, तो मैं सुबह से लाइब्रेरी में पढ़ते आ रहा था। हम तीन घंटे से मूवी देखते आ रहे थे, we had been watching a movie for three hours, मैं उसकी मदद करते आ रहा था, I had been helping him. अब यहाँ पे देखते हैं कि समय नहीं दिया गया है, लेकिन यहाँ पे वाक्य से हमको यह पता चल रहा है कि काम पहले से होता आ रहा था और उस टाइम भी हो रहा था, तो I had been helping him, मैं उसकी मदद करते आ रहा था। टेंस सीरीज के एक और वीडियो में आप सबका स्वागत है। आज हम लोग देखेंगे फ्यूचर का परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस, पूर्ण अपूर्ण भविष्य काल। तो इसके अंतर्गत हम लोग पहचान, संरचना, नियम, उदाहरण सब देखेंगे। तो पूर्ण अपूर्ण भविष्य काल, जैसे यहाँ पे नाम से स्पष्ट है पूर्ण अपूर्ण, मतलब किसी कार्य का कुछ हिस्सा हमारा पूर्ण हो चुका रहेगा, लेकिन कुछ हिस्सा क्या रहेगा हमारा अपूर्ण रहेगा, मतलब वो काम हमारा जारी रहेगा। तो इस तरह जो वाक्य दर्शाते हैं तो वो हमारा पूर्ण अपूर्ण भविष्य काल फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के अंतर्गत आता है। तो इसमें पहचान में क्या है, इसमें समय दिया गया रहता है, तो समय के साथ वाक्य के अंत में रहा होगा, रहे होंगे, रही होगी, पढ़ता आ रहा होगा, लिखता आ रहा होगा, या सिर्फ पढ़ता आ रहा होगा, लिखता आ रहा होगा, काम करते आ र-, आ रहा होगा आदि। मतलब वाक्य से हमको पता चलना चाहिए कि भविष्य में वो काम को पहले से करता आ रहा था और भविष्य में वो कर ही रहा होगा। तो ये हो गया हमारा पहचान। पहचान के बाद देखते हैं स्ट्रक्चर, संरचना। तो इसमें सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के बाद सेल या विल, फिर हैव बीन, क्रिया का आईएनजी फॉर्म, फिर ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट के बाद फॉर, फिर टाइम। अगर जरूरत पड़े तो यहाँ पे बाय, फिर टाइम। यहाँ पे जो फॉर से के लिए यूज होता है और यहाँ पे जो बाय है, बाय किसके लिए यूज होता है, तक के लिए। आगे हम लोग एग्जाम्पल में देखेंगे। तो सेल विल का नियम तो पता ही है आप लोगों को, आई वी के साथ सेल, बाकी सभी के साथ विल, लेकिन वर्तमान में हम सभी के साथ विल का प्रयोग कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे फार, तो फार का नियम भी हम लोग देख लिए हैं प्रेजेंट टेंस में, तो फिर भी एक बार देख लेते हैं। फार, यदि वाक्य में कार्य प्रारंभ करने की समय अवधि दी गई हो, मतलब कोई भी कार्य है अगर उसमें समय अवधि दी गई हो, ड्यूरेशन दिया गया हो, तब हम लोग फार का प्रयोग करते हैं। जैसे किस तरह की अवधि, जैसे पाँच मिनट से, दो घंटे से, तीन दिनों से, चार महीनों से, दस वर्षों से, तो ये सब क्या है, अवधि है। तो इस तरह से यदि दिया गया हो समय, तब हम लोग उसके पहले क्या करेंगे, फॉर का प्रयोग करेंगे। जैसे for five minutes, for two hours, for three days, for four months, for ten years, इस तरह से। अब आगे देखते हैं हम लोग बाय का प्रयोग। शाम तक, रविवार तक, तीन बजे तक, मार्च तक, यदि इस तरह से वाक्य में आता है तब हम लोग क्या करेंगे, तक के लिए बाय का प्रयोग करेंगे। जैसे by evening, by Sunday, by three o'clock, by March. अब यहाँ पे उदाहरण देखते हैं। तो उदाहरण मैं पहले से बना के रखा हूँ। मैं दस बजे तक तीन घंटे से यहाँ प्रतीक्षा करते आ रहा होऊंगा। अब यहाँ पे देखते हैं कि दस बजे तक मैं कितने घंटे प्रतीक्षा करते आ रहा हूँ, तीन घंटे, मतलब मुझे तीन घंटे हो चुके होंगे। तो यहाँ पे I will, I will have been waiting, मुख्य, मुख्य क्रिया क्या है यहाँ पे, वेटिंग, प्रतीक्षा करना, ये सब क्या है हमारा हेल्पिंग वर्ब है। I will have been waiting here, यहाँ तीन घंटे से, तो यहाँ पे से के लिए फॉर थ्री आवर्स, तीन घंटे से, और दस बजे तक, तो यहाँ पे तक के लिए क्या है, बाय टेन ओ क्लॉक। तो I will have been waiting here, मैं यहाँ प्रतीक्षा करते आ रहा हूँगा, फॉर थ्री आवर्स, तीन घंटे से, बाय टेन ओ क्लॉक, दस बजे तक। आगे देखते हैं, तुम सोमवार तक दो दिनों से यात्रा करते आ रहे होगे। तो you will have been travelling, तुम यात्रा करते आ रहे होगे। अब यहाँ पे दो दिनों से, तो फॉर टू डेज, दो दिनों से, कब तुम दो दिनों से यात्रा करते आ रहे होगे, सोमवार तक। तो यहाँ पे by Monday, you will have been travelling for two days by Monday, तुम सोमवार तक दो दिनों से यात्रा करते आ रहे होगे। आगे देखते हैं, वह तीन घंटे से खरीदारी करती आ रही होगी। तो यहाँ पे she will have been shopping for three hours, वह तीन घंटे से खरीदारी करती आ रही होगी। वह दो दिनों से अपना घर सजा रही होगी। She will have been decorating her home for two days, वह दो दिनों से अपना घर सजा रही होगी। रोहित एक घंटे से हंस रहा होगा। Rohit will have been laughing for an hour, यहाँ पे एक घंटे की अवधि दी गई है से, तो फॉर एक घंटे के लिए an hour. Rohit will have been laughing for an hour.